मतलब? मतलब तुम्हारे पापा कभी नहीं चाहते थी कि तुम ये केस लड़ो क्योंकि तुम जिसके खिलाब केस लड़ रही हो वो राघभप सिंग राजपूत है तो क्या हुआ प्रॉब्लम क्या है? बताओ न मा उसे क्या फड़क पड़ता है सुनोगी? सहे पाओगी तुम? हाँ बोलो ना कोई प्रॉब्लम ने ये बताओ मुझे क्योंकि राघभप सिंग राजपूती वो वकील है जिसने तेने पापा को रिश्वत खोड, दलाल और चोड साधित किया था और इसी बात के तर से आज भी हो घर में चपकर बैठे हुए पूरी जिन्देगी अपने बच्चों को खिलाने ही बाए तेने पापा पूरी जिन्देगी डर और आतंग में बीद गई तरी पापा के उनके बेष्जती और अपमान के लिए अगर कोई जिम्मेदार है तो गिनी के साथ और रागभप सिंग राजपूत और तो उसी के खिलाब केस लड़ी है अजली इसका मतलब यही वो आत्मी है इस रागभप सिंग राजपूत के वज़र से मेरे पापा कर समी मजाग उड़ाते हैं मुझे चड़ाते हैं पेकार वकील की बेटी हारे हुए इंसान की बेटी तेरे पापा को कोट में कभी कोई कुर्सी नहीं मिली और तुछे भी नहीं मिलेगी वो मेरा बेटा है बेटा वो दिन आएगा जब पूरी दुनिया इसे इसके नाम से जानेगी एडवकेट अंजली अवस्ति आज तू एडवकेट बन गई मैं तुझे अशिर्वाद देता हूँ तो जितने दिन तक केस लड़े की तेरे पापा तुझे एसिस्ट करेगा हलो जिवराज ठाकुर बोल रहा हूं यह मत सूचियो की तो इस बार बाजी जीत गई एडवकेट वस्ति नाना केल अभी खतम नहीं हुआ है केल अभी खेला जाएगा जरूर खेला जाएगा और उस पद्मा को ना मैं कोड तक पॉंच नहीं नहीं दोंगा एक बार तू तू तेरा बाप तेरा घर खांदा सब कुछ जल कर राख हो जाएगा जू कर तेखा एक बरबद माको इतने सेक्षन तो लगी चुके हैं अब एक ऐसा सेक्षन लगाऊंगी कि तू अपना बाप का नाम भी भूल जाएगा जबान संभाल कर बात कर अवाज नीचे करीव रा मैं ऐसा काम कभी नहीं करूंगा ऐसा क्राइम मैं कभी नहीं करूंगा कीसी लडगी का हात पकर के मैं उसे कभी नहीं छेडूंगा वह और कोई नहीं एड़ेट्व अवस्ती हैं О्वस्ती है जो कर दिखा हाई वोल्टेज का शौक लगेगा पूरे 880 वोल्ट का ये बात अपने फेजर में खुशाले ना कोट में मेरी बात चलती है और बाहर मेरा हाथ तुम घबराना मत पदमा मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ ठीक है आपके मनोरंजन पर अब नहीं लगेगा कोई ब्रेग स्टापलस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक शेर और सबस्क्राइब करें स्टापलस यूट्यूब पेज को